ॐ विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्न आसुव। मित्रों, स्नातक की सभी कक्षाओं के लिए यह सामान्य सर्वसाधारण कक्षा है। इसमें आपका स्वागत है। ये कक्षा हम वर्णमाला की दृष्टि से पढ़ रहे हैं। वर्णमाला में आपने इससे पहले कई बार वर्णमाला पढ़ी है, लेकिन आज जो अपन पढ़ रहे हैं उसमें थोड़ा सा अंतर आपको दिखाई देगा। वो देखिए आप, स्वर अ, आ, ई, उ, री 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 री, ए, ऐ, ओ, औ, और फिर ब्रैकेट में मैंने लिखा है अंग अह। उसके बाद मूल स्वर, फिर दीर्घ स्वर, फिर संयुक्त दीर्घ स्वर, और उसके बाद व्यंजनों में जब बारी आती है उससे पहले भी अनुनासिक, अनुस्वार और विसर्ग, ये सब चीज़ें अलग अलग हैं। तो जब व्यंजनों में बारी आती है तो अंतस्थ वर्ण, अंतस्थ वर्ण स्वाभाविक रूप से यावाराला है, जबकि हिंदी में यारालावा पढ़ाया जाता है। उसके बाद ये व्यंजन दे रखे हैं। व्यंजनों में कु, कवर्ग, क, ख, ग, घ, ङ, चु, चवर्ग, च, छ, ज, झ, ञ, टु, टवर्ग, त, थ, ट, ठ, ड, ढ, ण, तु, तवर्ग, त, थ, द, ध, न, पु, पवर्ग, प, फ, ब, भ, म, फिर ऊष्म वर्ण श, श, स, ह, उसके बाद संयुक्त वर्ण क्ष, त्र, ज्ञ, द्य, श आदि, और उसके बाद यह है अनुस्वार, फिर अनुनासिक और विसर्ग। ये वर्णमाला में इतनी सारी चीजें हैं। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो है ना मूल स्वर, मूल स्वर का अर्थ हुआ जिस स्वर में कोई परिवर्तन नहीं होने वाला है, जिससे छोटा कुछ नहीं होने वाला है। जैसे परमाणु है ना, परमाणु को मिला मिला करके बहुत सारी चीजें बनेंगे, लेकिन परमाणु का फिर कोई विखंड नहीं है, छोटा कुछ नहीं होने वाला है, अंतिम है वो छोटा। वैसे ही मूल स्वर, इन सारे पांच जो मूल स्वर हैं अ, ई, उ, री, इन पांच को ही मिलकर के सारी वर्णमाला बनी है, संपूर्ण वर्णमाला। अ आ को मिला दो दीर्घ आ बन जाएगा, ई ई मिला को दीर्घ ई बन जाएगी, आ ई को मिला करके ए बन ए बन जाएगा, अ उ को मिला करके ओ बन जाएगा, है ना। ये इस तरह से, इसलिए इनको मूल स्वर कहते हैं। फिर दीर्घ स्वर हैं, दीर्घ स्वर में यही आ, ई, उ, री, री का दीर्घ भेद नहीं होता। संयुक्त दीर्घ स्वर, इनको संयुक्त इसलिए कहते हैं कि ये अ और ई और अ उ को मिलकर करके बने हैं। अंतस्थ बीच में रहने वाले स्वर और व्यंजनों के बीच में है या वाराला। ये कोई चीज सुंदर जब पढ़ेंगे तब समझ में आएगा, जिन लोगों ने पढ़ लिया है उनको भी समझ में आ सकता है कि भाई ये बीच में क्यों है? कभी ज़रूरत पड़ती है तो आ की जगह पर आते हैं, कभी ज़रूरत पड़ती है ई की जगह पर आते हैं। ये अनुनासिक आदि जो है ना, ये व्यंजन है। अनुस्वार, अनुनासिक, ये सो, ये व्यंजन है। इनको ब्रैकेट में वहाँ ऊपर इसीलिए लिखा था कि ये बिना स्वर के कोई भी व्यंजन पढ़ा नहीं जा रहा तो ये भी नहीं पढ़े जा रहे, पहले स्वर के साथ पढ़े जा रहे हैं, इसलिए इनको हम अनुनासिक आदि को व्यंजनों में रखते हैं। ये एक सामान्य प्रक्रिया है जिसको अपन को समझना है। नीचे प्रत्याहार सूत्र दे रखे हैं, उन सबको आप देखिए। आज की कक्षा में केवल इतना ही पाठ अपन रखते हैं। धन्यवाद, बाकी कल मिलेंगे।